देखने वालों का दिल ललचा जाए और खाने वालों की नीयत ना भरे। ऐसी है आज की हमारी ये डिश।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to cook with Noor special.
तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वाइट मटन हांडी बनाने की रेसिपी। जितना इसको बनाना आसान है, टेस्ट भी उतना ही लाजवाब है, बहुत ही डिलीशियस बनती है। तो देख लेते हैं इसको किस तरह से बनाएंगे। जी तो सबसे पहले हमने अपनी प्यारी सी मिट्टी की हांडी के अंदर वन के जी मटन लिया है। दो इसमें मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज इसमें ऐड करेंगे। दो से तीन अदद सब्ज़ मिर्चें लेंगे कटी हुई। एक हमने टमाटर लिया है खूबसूरत सा रेड कलर का पका हुआ। अब हम इसके अंदर मक्खन ऐड करेंगे और मक्खन मैंने लिया है वन कप। मक्खन ऐड करने से इसमें बहुत ही मज़े का टेस्ट भी आएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को बगैर स्किप किए इसे लास्ट तक लाजमी देखिएगा ताकि आप स्टेप बाय स्टेप रेसिपी को फॉलो कर सकें। अब इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके साथ ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक गिलास पानी का। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून ज़ीरे का। इसे हमने भून लिया था तवे पर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और वन टेबलस्पून ही इसके अंदर जाएगा खुश्क धनिए का। वन टेबलस्पून इसके अंदर हम ऐड करेंगे कलौंजी का। तो अब यहाँ पे सभी मसाले कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे जो बहुत अहम बात है वो ये है कि आपने फ्लेम मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे आपने हांडी नहीं पकानी। इस हांडी की जो तह होती है ना, जो चादर होती है वो मोटी होती है और मीडियम आंच के ऊपर ये एक बहुत अच्छा हीट प्रोवाइड करती है गोश्त को, और गोश्त इसमें आहिस्ता आहिस्ता पकता है। उससे क्या होता है कि गोश्त का जो फ्लेवर होता है उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने एक कुत्ते को देखा जो प्यास की वजह से गीली मट्टी खा रहा था। इस शख्स ने अपना मोज़ा लिया और इससे पानी भरकर कुत्ते को पिलाने लगा, हत्ता कि इसको खूब सैराब कर दिया। अल्लाह ने इस शख्स के इस काम की कदर की और इसे जन्नत में दाखिल कर दिया। अब इसके बाद ऐड करेंगे लौंग, दालचीनी, बड़ी इलायची और बादियान के फूल। इलायची को मैंने कूट लिया था, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। अब खुश्क मसालों में सबसे पहले हम ऐड करेंगे सफ़ेद मिर्च को हाफ़ टेबल स्पून, और काली मिर्च हम इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च वन टेबल स्पून। आधा टीस्पून ही इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। नमक को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं।
और अब एक दफ़ा हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। ये आपकी तरफ से हमारे लिए एक मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमारे लिए एक साइन होता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। तो इस तरह से हमारी हौसला अफजाई होती है। ये बिल्कुल फ्री होता है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। अब हमने इसे आधा घंटे के लिए पकने देना है। तो ये थोड़ा टाइम लेती है रेसिपी, कुकर की निस्बत ये जल्दी नहीं बनती, लेकिन इसका टेस्ट भी माशाल्लाह बहुत ही मज़े का होता है।
बहुत बेहतरीन आपकी ये डिश बनकर तैयार होगी। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये डिश बेहद पसंद आने वाली है।
तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पर हमें हो चुके हैं कोई 25 से 30 मिनट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो मटन है वो अच्छी तरह से गल चुका है माशाल्लाह, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा पानी है।
डेढ़ से दो मिनट तक इसे और अच्छे से भून लेते हैं। मटन हो या फिर चिकन, अच्छी तरह से भूनते हैं तो उतना ही अच्छा उसमें टेस्ट आता है।
फ्लेम को करेंगे हाई ताकि इसका जो पानी है वो ड्राई हो जाए।
जब इसका पानी ड्राई हो जाए तब इसके अंदर हम एक कप दही ऐड करेंगे। दही को अच्छी तरह से फेंट लेंगे, फिर इसमें ऐड करेंगे।
अब इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे वन बॉल मलाई का। अब क्रीमी तो माशाल्लाह से पहले ही बहुत ज़्यादा था, मटन है। मलाई के ऐड करने से इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और क्रीमी जो इसकी स्मूथनेस होती है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाती है।
डेढ़ से दो मिनट इसके साथ ही हम इसको पका लेंगे। लो फ्लेम पर तकरीबन सात से आठ मिनट तक मैंने इसे पकाया है और इस तरह से हमारी एकदम क्रीमी वाइट मटन हांडी बनकर तैयार है। बहुत ही ज़बरदस्त सी बनकर तैयार होती है।
रेगुलर जो हम मटन के कौरमे वगैरह बनाते हैं उससे डिफरेंट है। तो जब बहुत सी मटन की नॉर्मल डिशेस खा खा के दिल भर जाता है तो थोड़ा सा डिफरेंट अगर आप ग्रेवी ट्राई करना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर बनाएं। बहुत टेस्टी बनती है, एकदम बिल्कुल मुगली डिश है। अब लास्ट में हम हाफ़ चम्मच गरम मसाला पाउडर का ऐड करेंगे।
अब मैं अपने उन रेगुलर व्यूअर का नाम लाजमी मेंशन करूंगी जो मेरी वीडियो को फुल वॉच करते हैं और रेगुलर कमेंट भी देते हैं। जैसे ही वीडियो का एंड होगा आपने इनके चैनल पर विजिट करना है। जो इनकी लास्ट वीडियो पब्लिक हुई है आपने इनकी वीडियो को फुली वॉच करना है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब लाजमी करना है। इसी तरह से दोस्तों एक दूसरे को सपोर्ट करना है। इसी तरह से दोस्तों कल आप भी विनर निकल सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आप विनर निकलें तो इस वीडियो पे जल्दी से जाएं और कमेंट करें। वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और आगे शेयर भी करें।
तो यहाँ पे आप देखें लुक भी अच्छी आ चुकी है। और इसी तरह ही हम इसमें ऐड करेंगे सब्ज़ मिर्चें। ये चीज़ें तकरीबन आपने एंड पे ऐड करनी है ताकि इनकी जो खुशबू और इनकी जो शक्ल है वो बरकरार रह सके।
अब इस सालन का जो टेस्ट है वो कभी भी कुकर जैसा नहीं होगा और ना कुकर में इस जैसा कोई टेस्ट आ सकता है। इसका टेस्ट हमेशा स्पेशल होता है। स्लो पकाने की वजह से अब फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो अब यहाँ पे देखें जी, माशाल्लाह से बहुत क्रीमी, बहुत खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार हमारी मटन हांडी तैयार है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो आप अपनी राय का इजहार चैनल को सब्सक्राइब करके कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करें। Till then keep watching Cook with Noor Special.